om shanti. आज दिनांक 4 june 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, दुख को सुख, ग्लानि को प्रशंसा में परिवर्तन करने वाले पुण्य आत्मा भव। बाबा आज हम बच्चों को पुण्य आत्मा भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, दुख को सुख, ग्लानि को प्रशंसा में परिवर्तन करने वाले पुण्य आत्मा भव। डिटेल में बाबा कहते, पुण्य आत्मा वह है जो कभी किसी को ना दुख दे ना दुख ले, बल्कि दुख को भी सुख के रूप में स्वीकार करे, ग्लानि को प्रशंसा समझे, तब कहेंगे पुण्यात्मा। अर्थात बाबा हम बच्चों को आज पुण्य आत्मा की निशानियां बता रहे हैं, उनके गुण समझा रहे हैं कि जो भी पुण्य आत्मा होती है वह कभी किसी को ना तो दुख देती है और ना ही किसी से दुख लेती है। वह दुख देने वाली आत्मा को भी सुख देती है और कोई आत्मा यदि दुख दे या हमारी ग्लानि करे तो उसे भी बाबा कहते सुख में परिवर्तित कर लेती है, प्रशंसा समझकर स्वीकार कर लेती है। ऐसी ही आत्मा जो सर्व आत्माओं को समान दृष्टि वृत्ति से देखती है, बेहद में जाकर सर्व आत्माओं को रहम दिल की सीट पर सेट होकर सब पर रहम करती है। अर्थात उसे ड्रामा का पूरा पूरा नॉलेज होता है कि जो भी हो रहा है कल्याणकारी है। कोई भी आत्मा कैसा भी व्यवहार कर रही है वह उसका एक्यूरेट पार्ट बजा रही है। मैं आत्मा जो करूंगी वह मेरा कर्म, दूसरे जो करेंगे वह उसका कर्म। तो बाबा समझाते, अगर कोई कुछ रॉन्ग कर रहा है तो उसको पर्वत समझकर रहम की दृष्टि से परिवर्तन करो, डिस्कस नहीं करो। कोई की भी कमी देखकर उसके वातावरण के प्रभाव में आप ना आओ, उस आत्मा के प्रति रहम की दृष्टि वृत्ति सामना नहीं करो, रहम करो।
यह आत्मा भूल के परवश है, इसे ऐसा ही पार्ट मिला हुआ है, इसका दोष नहीं है। इस संकल्प से उस वातावरण का व बात का प्रभाव स्वयं पर ना लेकर कमल फूल समान न्यारा व प्यारा बनकर उस आत्मा पर रहम दिल बनकर शुभ भावना शुभ कामना द्वारा उसका परिवर्तन करने का प्रयास करें। बाबा कहते यह पाठ सदा पक्का रहे कि गाली देने वाली व दुख देने वाली आत्मा को भी अपने रहमदिल स्वरूप से, रहम की दृष्टि से देखना है, ग्लानि की दृष्टि से नहीं। वह गाली दे और आप उस पर फूल चढ़ाओ, तब कहेंगे पुण्य आत्मा। अर्थात बाबा हम बच्चों को समझाते कि कोई भी परवश आत्मा हो, ग्लानि करने वाली हो, कोई गाली देने वाली आत्मा हो, उस पर आप रहम की दृष्टि रखो। रहम की दृष्टि रखकर उस पर फूल चढ़ाओ। अर्थात उसके जो कर्म है वह परवश आत्मा है, वह ऐसा ही पार्ट बजाने की निमित्त है, पर आप उसका प्रभाव अपने ऊपर ना लें, उस पर रहम की दृष्टि रखें, कृपा की दृष्टि रखें, तभी पुण्य आत्मा कहलाएंगे। जिस प्रकार कोई माता पिता होते हैं, बच्चा भल कितनी भी गलतियां करे, पर फिर भी उसके ऊपर रहम दिल होकर शुभ भावना शुभ कामना की दृष्टि रखते हैं। तो ऐसे ही बाबा कहते तुम पूर्वज आत्माएं हो, रहम दिल आत्माएं हो, सर्व आत्माओं के परिवर्तन की निमित्त बनी हो। जिस प्रकार तुम्हारा पिता अपकार करने वालों पर, ग्लानि करने वालों पर भी उपकार करता है, ऐसे ही तुम रहमदिल बनकर सर्व आत्माओं की ग्लानि को प्रशंसा समझो, दुख देने वाली आत्मा के दुख को सुख में परिवर्तन कर लो, तभी तुम पुण्य आत्मा कहलाएंगे। स्लोगन में बाबा कहते बाप दादा को नयनों में समाने वाले ही जहान के नूर, नूरे जहान हैं। बाप दादा को नयनों में समाने वाले ही जहान के नूर, नूरे जहान है। हम उस पिता शिव कल्याणकारी की संतान हैं। अर्थात बाबा आते हैं अज्ञान अंधकार को मिटाने, ज्ञान का सोजरा करने। तो बाबा हम बच्चों को अपने नयनों से निहाल करते हैं। एक आंख में मुक्ति, दूसरे आंख में जीवन मुक्ति दिखाते हैं। ऐसे ही बाबा कहते, तुम बच्चे भी जहान के नूर, नूरे जहान हो, तो सदा बाप दादा को अपने नयनों में समाये रखो, अर्थात उनको पूरा पूरा फॉलो करो, तो तुम बच्चे भी नूरे जहान बन जाओगे। आज बाबा ने महावाक्य में जो सार सुनाया, सार का मनन करेंगे। बाबा कहते, मीठे बच्चे, तुम जगत अम्बा कामधेनु के बच्चे और बच्चियां हो, तुम्हें सबकी मनोकामनाएं पूरी करनी है, अपने बहन भाइयों को सच्चा रास्ता बताना है। मीठे बच्चे, तुम जगत अम्बा कामधेनु के बच्चे और बच्चियां हो, तुम्हें सबकी मनोकामनाएं पूरी करनी है, अपने बहन भाइयों को सच्चा रास्ता बताना है। प्रश्न किया बाबा ने, तुम बच्चों को बाप द्वारा कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली हुई है? तुम बच्चों को बाप द्वारा कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली हुई है? उत्तर में बाबा कहते, बच्चे, बेहद का बाप बेहद का सुख देने आया है, तो तुम्हारा फर्ज है घर घर में जाकर यह पैगाम दो। बाप का मददगार बन घर घर को स्वर्ग बनाओ, कांटों को फूल बनाने की सेवा करो। बाप समान निरहंकारी निराकारी बन सबकी खिदमत अर्थात सेवा करो। सारी दुनिया को रावण दुश्मन के चंबे से छुड़ाना, यह सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम बच्चों की है। गीत सुनाया बाबा ने, माता ओ माता तू ही सबकी भाग्य विधाता। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा कहते, श्रीमत पर बाप का पूरा पूरा मददगार बनना है, परमत व मनमत पर नहीं चलना है, नष्टो मोहा बन, हिम्मत रख, सर्विस में लगना है। श्रीमत पर बाप का पूरा पूरा मददगार बनना है, परमत व मनमत पर नहीं चलना है, नष्टो मोहा बन, हिम्मत रख, सर्विस में लगना है।
दूसरा पॉइंट बाबा कहते, अभी हम पीहर घर में हैं, यहाँ किसी प्रकार का फैशन नहीं करना है, स्वयं को ज्ञान रत्नों से श्रृंगारना है, पवित्र रहना है। अभी हम पीहर घर में हैं, यहाँ किसी भी प्रकार का फैशन नहीं करना है, स्वयं को ज्ञान रत्नों से श्रृंगारना है, पवित्र रहना है। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।